नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। बॉलीवुड एक्टर सलमान खान को बर्थडे विश करते हुए डायरेक्टर करण जौहर ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर की। इस पोस्ट में करण ने 25 साल पहले रिलीज हुई फिल्म कुछ कुछ होता है से जुड़ा एक किस्सा शेयर किया। करण ने लिखा, 25 साल पहले मैं एक पार्टी में कंफ्यूज होकर कोने में खड़ा था। तब एक बड़े फिल्म स्टार ने मेरे पास आकर मुझसे पूछा था कि मैं परेशान क्यों हूँ। मैंने कहा कि मैं कई एक्टर्स को एक रोल ऑफर कर चुका हूँ, पर सभी इसे प्यार से रिजेक्ट कर देते हैं। करण ने आगे लिखा, उस सुपरस्टार की बहन मेरी क्लोज है, तो उन्होंने कहा कि बहन ने तुम्हारे स्क्रिप्ट के बारे में मुझे बताया है, कल आकर मुझसे मिलो और स्क्रिप्ट सुनाओ। मैंने अपने सपनों में भी नहीं सोचा था कि मुझे उन्हें कहानी सुनाने का मौका मिलेगा। मैंने अपने मन में प्रार्थना की और उन्हें फिल्म का पहला हिस्सा ऐसे सुना रहा था जैसे मेरी ज़िंदगी उस पर निर्भर हो। आगे करण ने बताया, इंटरवल पॉइंट पर उन्होंने मुझे देखा और तब मैं ऐसा दिख रहा था जैसे किसी रेगिस्तान में घूम रहा हूँ और मुझे पानी ही जिंदा रख सकता है। उन्होंने बहुत प्यार से मुझे पानी ऑफर किया और कहा, मैं ये फिल्म करूँगा। मैं हैरान रह गया। मैंने कहा कि आप सेकेंड हाफ में आते हैं, आपने सुना कि नहीं? उन्होंने मुझसे कहा, मैं आपके पिता से प्यार करता हूं और अगर मैंने यह फिल्म नहीं की तो मेरी बहन मुझे मार डालेगी। अंत में करण ने लिखा, और इस तरह सलमान खान कुछ कुछ होता है का हिस्सा बने। मैं अलवीरा का शुक्रगुजार हूं और मेरे पिता का भी कि मुझे परफेक्ट अमन मिला और अपनी डेब्यू फिल्म में सलमान खान के साथ काम करने का मौका मिला। हैप्पी बर्थडे सलमान। हम 25 साल बाद भी एक नई कहानी लेकर आ रहे हैं और कुछ शेयर नहीं करूंगा। Happy happy birthday. बता दें कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई करण की डायरेक्टोरियल डेब्यू फिल्म कुछ कुछ होता है में सलमान खान ने अमन का रोल प्ले किया था। उन्होंने फिल्म में काजोल के किरदार अंजलि के मंगेतर का रोल प्ले किया था।
इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।